नमस्कार फ्रेंड, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं Indrabhushan Kumar. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप लोग आधार कार्ड सिर्फ नाम से कैसे निकालेंगे। अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है और उसके बाद आपके पास सिर्फ नाम ही है, ठीक है, आपको सिर्फ नाम मालूम है कि आधार कार्ड पे ये नाम था, तो सिर्फ आप लोग नाम से कैसे आधार कार्ड निकालेंगे, तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, तब आप लोग पूरी तरह से समझ जाएंगे कि कैसे आपको सिर्फ नाम से ही अपना आधार नंबर और आधार कार्ड डाउनलोड करना है। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह का वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो नाम से आधार कार्ड निकालने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल का या अपने लैपटॉप का गूगल क्रोम ओपन कर लेना है, ठीक है। ये आप मोबाइल में भी कर सकते हो। तो गूगल क्रोम ओपन करेंगे और गूगल पे आपको सर्च करना है U I D, U I D A I, ठीक है। आपको यहाँ पे U I D A I आपको सर्च करना है, यू आई डी, ठीक है। जैसे आप लोग यू आई डी सर्च करेंगे तो आपको यू आई डी का ऑफिशियल वेबसाइट सबसे ऊपर में ही मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यू आई डी का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट होंगे वो आपके सामने ओपन होके आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे बैनर पोस्टर मिल जाएंगे और ऊपर में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे my Aadhaar, about U I D, ecosystem, media and resources, contact x support, ठीक है। तो सिंपली आपको my aadhar पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको सर्कल ले जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे रिट्राइव लॉस्ट या फॉरगेटन ई I D या यू आई डी, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अगर इस पर डायरेक्ट आप लोग आना चाहते हैं तो इसका लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस साइट पे आ सकते हो, ठीक है। इस साइट पे आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे डैशबोर्ड देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे कौन कौन सा डैशबोर्ड देखने को मिल रहा है वो हम पहले बता देते हैं। तो सबसे पहले है यहाँ पे सेलेक्ट बारह डिजिट आधार नंबर, ठीक है, या अट्ठाईस डिजिट इनरोलमेंट आईडी। अगर आपको आधार नंबर निकालना है, ठीक है, आपके आधार कार्ड का जो भी नंबर है अगर वो नंबर निकालना है तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपको इनरोलमेंट आईडी चाहिए अट्ठाईस डिजिट का जो होता है वो निकालना है तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो आपको आधार नंबर ही निकालना है तो सिंपली आप लोग आधार नंबर पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटर नाम, आपका जो भी नाम होंगे, आपने आधार कार्ड पे जो भी नाम दिए थे या कोई भी डॉक्यूमेंट से आप लोग आधार कार्ड बनाए होंगे तो उस पर जैसा नाम लिखा हुआ है इंग्लिश में सेम आपको वैसा ही फिल करना है, इसमें आपको कहीं पर भी रॉन्ग नहीं करना है। तो आप लोग यहाँ पे नाम फिल करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना है। जो भी आपके आधार कार्ड पे रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर फिल करेंगे, या आपको ईमेल आईडी फिल करना होगा। आपके आधार कार्ड में अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करना होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक था या आपके आधार कार्ड में कौन सा ईमेल आईडी लिंक था। अगर आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है तो आप लोग यहाँ पे ईमेल आईडी से निकाल सकते हो, ठीक है। आपको यहाँ पे ईमेल आईडी भरना होगा, या आपके पास मोबाइल है तो आप लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करोगे। मोबाइल नंबर भरने के बाद आपको यहाँ पे इंटर कैप्चा का ऑप्शन मिल रहा है। ये जो कैप्चा कोड है ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे भरना होगा, तो आपको ये देख के फिल करना है। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पे सारा कुछ फिल कर लिया है। उसके बाद हमको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे हम सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो जो मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी भरेंगे वहाँ पे एक ओटीपी जाएंगे, वो ओटीपी आपको यहाँ पे भरना होगा। ओटीपी भरने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट करनी है। जैसे आप लोग सबमिट कर देंगे तो आपके मोबाइल में यहाँ पे आपके मोबाइल में आधार नंबर मैसेज में आ जाएंगे, ठीक है। तो वो आधार नंबर आपको नोट कर लेना है। अब बताते हैं कि आपको इसे डाउनलोड करना कैसे है, ठीक है। फिर से आ जाना है आपको यूआईडी का ऑफिशियल वेबसाइट पे। उसके बाद आपको यहाँ पे my aadhar पे फिर से आपको क्लिक करना है। उसके बाद download aadhaar पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग download aadhaar पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे डैशबोर्ड देखने को मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएंगे download aadhaar कार्ड, ठीक है। तो सिंपली आपको download aadhaar पे क्लिक करना है। download aadhaar पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आधार नंबर भरना होगा। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड भरेंगे, ठीक है। यहाँ पे सर्वर एरर है तो इसे फिर से आप लोग रिफ्रेश कर देंगे। तो जैसे आप लोग रिफ्रेश कर देंगे तो आपको यहाँ पे कैप्चा कोड मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे आधार नंबर भरना है जो आपके मोबाइल के मैसेज में गया होगा, ठीक है। वो आधार नंबर आपको यहाँ पे भरना है। आधार नंबर भरने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड भरना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जैसे आप लोग सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। वो ओटीपी आपको यहाँ पे भरना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे ओटीपी भर लेते हैं। यहाँ पे अगर क्लिक कर लेते हो तो आपके आधार कार्ड में सिर्फ फोर डिजिट का ही ऑप्शन मिलेंगे, मतलब फोर डिजिट ही आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे do you want a mask Aadhaar, मतलब इस पर क्लिक कर लेते हैं तो आपको आठ डिजिट का नंबर शो नहीं करेंगे, मास्क आधार कार्ड हो जाएंगे। तो सिंपली आपको इस पर टिक नहीं करना है। उसके बाद ओटीपी आपको यहाँ पे भरना होगा। जो भी आपके मोबाइल में ओटीपी आए हैं वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। चलिए यहाँ पे हम जो ओटीपी आए हैं वो फिल कर लेते हैं। ओटीपी फिल करने के बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुके हैं। अब डाउनलोड करने के बाद आप लोग इसे ओपन करेंगे तो ओपन जैसे ही करेंगे तो आपके आधार कार्ड में यहाँ पे पासवर्ड लगा हुआ होगा, ठीक है। तो पासवर्ड आपको यहाँ पे बता रहा है कि कैसे भरना है। तो देखिए सबसे पहले जो आपका पासवर्ड होगा वो आपके नाम का फोर डिजिट पहले का होगा। जैसे आपका नाम अनीश वाई कुमार है तो आपको यहाँ पे ए एन I S जो है फोर डिजिट पहले वाला वो आपको कैपिटल में भरना होगा। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ जो भी है वो भरेंगे। जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ दो मार्च दो हज़ार दो है तो आपको यहाँ पे दो हज़ार दो भरना होगा। जैसे यहाँ आप लोग देख लेंगे अनीश दो हज़ार दो, दो हज़ार एक जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, तो आप लोग यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भर के आप लोग आधार कार्ड यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप लोग अपने आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ नाम से, और इसे आप लोग यहाँ पे प्रिंट आउट भी कर सकते हैं। तो चलिए गाइस इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा और आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे आपको आधार कार्ड डाउनलोड करना है विथआउट आधार नंबर का, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ नाम से ही आप लोग आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।